Hello everyone, very good morning to all of you. उम्मीद करता हूं आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। सर्वप्रथम आज आप सभी को नौ वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर से हम कामना करते हैं कि साल 2024 आप सभी के लिए कहीं ना कहीं आपने आज तक जितनी कड़ी मेहनत करी है आपको वो फल देकर जाए। बस आप इसी कड़ी मेहनत से लगातार आपको चलते रहना है और 2024 में अपने लिए एक नौकरी हासिल करके रहनी है। आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग 31 दिसंबर और साथ में आज मतलब 1 जनवरी दोनों दिन के CURRENT AFFAIRS डिस्कस करेंगे। तो वीडियो थोड़ा सा आज का लंबा होगा और दोनों दिन के CURRENT AFFAIRS की पीडीएफ या फिर डेली पीडीएफ जो भी है Static GK के साथ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है। वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। जो मैंने आपसे पिछले वीडियो में क्वेश्चन पूछा था वो ये था कि साल 2024 में अफगानिस्तान को पछाड़कर यूएनओडीसी की इस रिपोर्ट के आधार पर यह कौन सा देश है जो कि अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है। तो ये देश है म्यांमार। 2022 तक अफगानिस्तान पूरे दुनिया में वो देश था जहां पर अफीम का सबसे ज्यादा, जिसको अंग्रेजी में ओपियम भी बोलते हैं, इसका उत्पादन किया जाता था। लेकिन आपको पता ही है पिछले कुछ टाइम पे तालिबान ने वहां पर हत्या के अपनी सरकार बना ली है। तो तालिबानियों का जब से अफगानिस्तान के अंदर कब्जा हो गया है तब से इन्होंने जो अफीम की खेती है इसका उत्पादन बंद करा दिया है। तो अभी क्या है कि अफगानिस्तान में जितनी खेती होती थी उसमें 95% तक गिरावट आ गई है अफीम में। और म्यांमार में ये लगातार बढ़ती जा रही है क्योंकि म्यांमार सरकार ने इसे लीगल करार दिया है। इस वजह से इस टाइम पर म्यांमार अफीम की खेती में नंबर 1 पे है। म्यांमार की कैपिटल है नेपिडे, ईरान की कैपिटल है तेहरान, पाकिस्तान की इस्लामाबाद और चीन की कैपिटल है बीजिंग। और ध्यान रखिएगा, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि पाकिस्तान ने अभी हाल ही में एक नए रॉकेट का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है जिसका नाम क्या है? इसका नाम है फतेह सेकंड, फतेह सेकंड। अब शुरू करते हैं CURRENT AFFAIRS. एनपीसीआई जिसको बोलते हैं national payment corporation of India, इन्होंने अभी हाल ही में फैसला लिया है कि ये सेकेंडरी मार्केट के लिए अस्बा के की तरीके की एक नई फैसिलिटी लॉन्च करेंगे। पहले तो आपको बता दूं अस्बा का मतलब क्या है। देखिए, इसको बोलते हैं application supported by blocked amount. ASBA facility एक इस तरीके की फैसिलिटी है जो कि सेकेंडरी मार्केट में आपको सपोर्ट करती है। अब देखिए प्राइमरी मार्केट पहले क्या होता है। आप जैसे कि दूध लेने गए, अंडा, ब्रेड, सब्जी, ये सब आप जो मार्केट में लेने जा रहे हो, या फिर मान लीजिए आप एक आ, कोई भी आप सर्विस ले रहे हो, मान लीजिए आप गए और डॉक्टर से आपने कंसल्ट किया, आपने डॉक्टर को फीस दी, ये सारी चीजें प्राइमरी मार्केट में आ जाती हैं। सेकेंडरी मार्केट में क्या होता है, जहां पर आप इस तरीके का सामान नहीं बल्कि आप शेयर्स खरीदते हो, बॉन्ड खरीदते हो, एसेट्स खरीदते हो, वो बाजार सेकेंडरी बाजार कहलाता है।
तो कहने का मतलब यह है कि एक नई फैसिलिटी एनपीसीआई के द्वारा लॉन्च करी गई है सेकेंडरी मार्केट के लिए। अब आप एनपीसीआई की तरफ से यूपीआई का यूज करके किसी भी कंपनी के शेयर खरीद पाओगे या फिर आईपीओ के लिए आप अपना एक पर्टिकुलर अमाउंट ब्लॉक कर पाओगे। एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करी जाए, जैसे मान लीजिए आपके अकाउंट में दस हजार रुपए हैं, ठीक है, और आप चाहते हो कि हम दो हजार रुपए टीसीएस के शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो जब आप दो हजार रुपए ये इन्वेस्ट करोगे तो दो हजार रुपए ये आपके अकाउंट के ब्लॉक हो जाएंगे। ये आपके अकाउंट में रिफ्लेक्ट तो होंगे जब तक आईपीओ नहीं आ जाता तब तक ये रिफ्लेक्ट तो होंगे, लेकिन आप यूज केवल आठ हजार ही कर पाओगे। तो ये होता है अस्बा फैसिलिटी, ठीक है। तो यहां पर सीधी सी बात है, अस्बा का फुल फॉर्म क्या है, तो जो कि मैंने आपको बताया है, application supported by blocked amount. Third one is the correct answer. अभी हाल ही में हुंडई मोटर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? हुंडई एक ऑटोमोबाइल कंपनी है और ये कोरियन कंपनी है और इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में दीपिका पादुकोण को अपॉइंट किया गया है। ध्यान रखिए, Deepika Padukone Hyundai motor India के लिए अपॉइंट करी गई हैं, ग्लोबल हुंडई की ब्रांड एम्बेसडर नहीं है। हुंडई की अगर बात करें तो भारत में जो इसका ऑफिस है ये है गुरुग्राम में और इस टाइम पे इसके सीईओ हैं, इनका नाम है उनसो किम। क्या नाम है? उनसो किम। और ध्यान रखिएगा, कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था मुंबई में जो 21 जनवरी को मैराथन होने जा रही है, इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में कैटी मून को अपॉइंट किया गया है, कैटी मून। और सोनी पिक्चर्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन अपॉइंट किए गए हैं अभी कुछ टाइम पहले? कार्तिक आर्यन। भारत सरकार ने ये न्यूजीलैंड का कौन सा शहर है जहां पर कॉन्सुलेट जनरल ऑफ इंडिया बनाने के लिए परमिशन दे दी है? कॉन्सुलेट जनरल ऑफ इंडिया का मतलब यह है कि वहां पर भारत की एक परमानेंट एम्बेसी होगी जहां पर भारत के राजदूत बैठ पाएंगे और न्यूजीलैंड में रह रहे जो भारत के नागरिक हैं उनको एक डायरेक्ट भारत सरकार की तरफ से सपोर्ट मिलेगा। और इतना ही नहीं, इससे न्यूजीलैंड और भारत के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो भी काफी बेहतर होंगे। तो भारत सरकार ने फैसला लिया है कि न्यूजीलैंड के अंदर ऑकलैंड में ये नई एम्बेसी बनाई जाएगी। आपको बता दूं, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री अभी हाल ही में कुछ टाइम पहले बने हैं क्रिस्टोफर लक्सन, और यहाँ पे सरकार बदलते ही इन्होंने भारत सरकार को यह प्रपोजल दिया था कि आप अपनी परमानेंट एम्बेसी हमारे देश में बनाइए। और कैपिटल क्या है? वेलिंगटन कैपिटल है न्यूजीलैंड की। भारत ने अभी कौन से देश के साथ पैक्ट साइन किया है? और यह पैक्ट है broadcasting exchange of news audio visual programmes को लेकर। तो भारत सरकार ने यह पैक्ट मलेशियन गवर्नमेंट के साथ साइन किया है। मलेशिया और भारत दोनों आपस में ब्रॉडकास्टिंग के क्षेत्र में सूचना को साझा करेंगी, साथ में अदर न्यूज़ेस को भी साझा करेंगी जो कि यहाँ के लोगों के लिए बेनिफिशियल होंगी, और ऑडियो विजुअल प्रोग्राम्स को भी ये कंडक्ट करते रहेंगे। ऑडियो प्रोग्राम्स जैसे कि एफएम वगैरह में आपने सुने होंगे, दो लोग आपस में बात कर रहे हैं किसी विषय पर। विजुअल प्रोग्राम्स कई बार आप लोगों ने टीवी पर देखे होंगे, दो लोग बैठे हुए हैं और किसी विषय विशेष पर चर्चा हो रही है, तो इन सारी चीज़ों पर बेस्ड होते हैं ऑडियो विजुअल प्रोग्राम्स। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको खुद अप्रूव किया है। बाय द वे आपको बता दूं, भारत की तरफ से जो ब्रॉडकास्टिंग होस्ट करी जाती है ये प्रसार भारती के द्वारा होस्ट करी जाती है। किसके द्वारा? प्रसार भारती है। और प्रसार भारती है मलेशिया के साथ छियालीस नंबर पर पहुंच गई है एमओयू साइन करने वाली। मतलब कहने का यह है कि अभी तक छियालीस देशों के साथ ये पैक्ट प्रसार भारती साइन कर चुकी है। ओके, और मलेशिया की कैपिटल क्या है? ये है कुआलालंपुर। और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं अनवर इब्राहिम। मालदीव्स की कैपिटल है माले, भूटान की कैपिटल है थिम्पू, वियतनाम की कैपिटल है हनोई। भारत सरकार ने फैसला लिया है कि अभी तक जो सुकन्या समृद्धि योजना चलाई जा रही थी, अब इसमें जनवरी से मार्च 2024 तक के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिए जाएंगे। तो सरकार ने कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिए हैं? तो इसमें 20 बेसिस पॉइंट का जो असर है वो देखने को मिलेगा। 20 बेसिस पॉइंट का मतलब हो गया 0.2% बढ़ा दिए गए हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट। अभी तक सुकन्या समृद्धि योजना जो है इसका जो पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो 8% था, लेकिन अब इसको बढ़ाकर 8.2% कर दिया गया है। सुकन्या समृद्धि योजना आपको बता दूं साल 2015 में सरकार ने लॉन्च करी थी और इसका मेन उद्देश्य ये है कि ऐसे पेरेंट्स जिनके पास अपनी लड़की को पढ़ाने के लिए पैसा नहीं है तो वो इस योजना में खुद को रजिस्टर कर सकते हैं और बहुत एक नॉमिनल अमाउंट वो डालते हैं जिसमें सरकार उनको मदद करती है। ओके, तो अल्टीमेटली इसमें फ़ायदा किसका हुआ, सरकार का या फिर लोगों का? तो इसमें लोगों का फ़ायदा है। आपको बता दूं, सीधी सी बात है, अभी तक आपको सौ रुपये में आठ रुपये एक्स्ट्रा मिलते थे ब्याज के आधार पर, अब आपको आठ दशमलव दो रुपये मिलेंगे ब्याज के आधार पर। अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के चीफ एंटोनियो गुतरेस के द्वारा गाजा के सीनियर ह्यूमैनिटेरियन कोऑर्डिनेटर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो इन्होंने जिनको अपॉइंट किया है, ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रही हैं, इनका नाम है सिग्रिड काग। क्या नाम है? सिग्रिड काग। और ये नीदरलैंड की फॉर्मर डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर रह चुकी हैं। मिडिल ईस्ट वाले रीजन की ये एक्सपर्ट हैं बहुत ज़्यादा, तो इस वजह से इनको गजा पर होने वाली जो एक्टिविटीज़ हैं वहाँ के सीनियर ह्यूमैनिटेरियन कोऑर्डिनेटर के रूप में अपॉइंट किया गया है। यूनाइटेड नेशंस की स्थापना 1945 में करी गई थी, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क और इसके प्रेसिडेंट है एंटोनियो गुतरेस। और यह जो अपना कार्यभार है यह करीब अगले 10 दिन के बाद अपना कार्यभार संभाल लेंगी। अभी हाल ही में कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिनके द्वारा अभय हस्तम नाम का एक नया कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो इसको तेलंगाना के मुख्यमंत्री इनका नाम है ए रेवंत रेड्डी। अभी हाल ही में चुनकर आए हैं। इनके द्वारा अभय हस्तम नाम का एक नया कार्यक्रम शुरू किया गया है। अब यह कार्यक्रम है क्या? आपको याद होगा एक महीने पहले ही तेलंगाना के अंदर जो विधानसभा के इलेक्शन का रिजल्ट आया तो उसमें पता लगा कि कांग्रेस ने यहाँ पर बाजी मार ली है, मतलब कांग्रेस की सरकार बन गई और कांग्रेस ने ए रेवंत रेड्डी को मुख्यमंत्री नियुक्त किया। अब इन्होंने अभय हस्तम नाम का ये जो कार्यक्रम लॉन्च किया है, इसमें इन्होंने उन छह कामों को एश्योर किया है जो इन्होंने पब्लिक से वादा किए थे। मतलब इलेक्शन के टाइम पे इन्होंने पब्लिक को वो छह काम बोले थे जो कि इनके मैनिफेस्टो में शामिल थे, तो उसको इन्होंने इस अभय हस्तम हस्तम कार्यक्रम के अंतर्गत ये एश्योर किया है कि अगले सौ दिन में अप्लाई कर देंगे। और ये काफी इंटरेस्टिंग होगा देखने वाली बात कि ये छह के छह अपने मैनिफेस्टो प्रोग्राम्स सौ दिन में कैसे अप्लाई करेंगे। और तेलंगाना जो है, यहाँ के गवर्नर हैं तमिलसई सुंदरराजन। और ध्यान रखिएगा, साल 2022 के बाद 2023 में भी केरल पूरे भारत में पर्यटन के मामले में नंबर वन रहा। अभी हाल ही में जनता दल के अध्यक्ष के रूप में लल्लन सिंह को सक्सीड किया है किसने? तो जेडीयू, जो कि इसको हिंदी में जदयू भी बोला जाता है, जैसे बीजेपी को भाजपा बोला जाता है। तो जनता दल जो है, इसकी स्थापना साल 2003 में करी गई थी और इस पार्टी की अभी सरकार चल रही है बिहार में, जिसके मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। तो अब नीतीश कुमार को ही चुन लिया गया है यहाँ पर जेडीयू के प्रेसिडेंट के रूप में। तो अभी तक जेडीयू के प्रेसिडेंट लल्लन सिंह थे, अब जब इनको चुन लिया गया है तो लल्लन सिंह ने क्या कर दिया, रिजाइन किया और नीतीश कुमार अब मुख्यमंत्री होने के साथ साथ जनता दल के प्रेसिडेंट का पदभार भी संभालेंगे। और जेडीयू के जो पहले प्रेसिडेंट थे ये थे शरद यादव, जब इस पार्टी की स्थापना करी गई थी। क्या आप बता सकते हो भारतीय नौसेना में जो एडमिरल्स के जो अपलेट्स होते हैं, एपलेट्स का मतलब जानते हैं आप? डिफेंस पर्सनल्स जो होते हैं, जो हमारे सैनिक होते हैं या अधिकारी होते हैं, उनके शोल्डर्स, कंधे पर आपने देखा होगा एक स्ट्रिप लगी होती है इस तरीके की, इसी को एपलेट्स बोला जाता है। तो एपलेट्स में ये एक राजमुद्रा शामिल करी गई है। राजमुद्रा मतलब ये एक एनसाइन है। ये किसका एनसाइन है जो अभी हाल ही में शामिल किया गया है? तो ये छत्रपति शिवाजी महाराज का साइन है। और अब से भारतीय सेना में जितने भी एडमिरल्स होंगे, चाहे वो वाइस चीफ एडमिरल हो, वाइस एडमिरल हो या फिर एडमिरल हो, ठीक है, लेफ्टिनेंट एडमिरल हो, तो उन सभी के एपलेट्स में आप देखोगे इस तरीके का साइन आपको देखने को मिलेगा। ध्यान रहे, कुछ टाइम पहले ही इंडियन नेवी में ये नया इंसिग्निया लाया गया था। इसकी खास बात क्या है, यहां पर आप ध्यान से देखिएगा, इसमें आठ कोण है, मतलब एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां और आठवां। दरअसल छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा जो नौसेना बनाई गई थी उसमें इस एनसाइन को यूज किया गया था। इसका मतलब यह था कि चार दिशाओं ही नहीं, हम आठ दिशाओं में नजर रखते हैं अपने देश को प्रोटेक्ट करने के लिए। इस वजह से भारतीय नौसेना में अब एपलेट्स में भी इनको शामिल कर लिया गया है। भारतीय नौसेना के झंडे में तो इसको पहले ही शामिल कर लिया गया था।
और इंडियन नेवी की स्थापना 1950 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। इंडियन नेवी के चीफ कौन है? ये है आर हरि कुमार। अभी हाल ही में इस महीने की शुरुआत में हम लोगों ने 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया था। यह कौन सा हॉस्पिटल है जिसके द्वारा भारत का पहला ओरल ल्यूकीमिया ड्रग बच्चों के लिए लॉन्च किया गया है? ल्यूकीमिया जिसको ब्लड कैंसर के नाम से आम भाषा में जाना जाता है। बच्चों में बहुत सारे केसेस ऐसे देखने को मिल रहे हैं कि वे बहुत ही जल्दी ब्लड कैंसर से ग्रसित पाए जा रहे हैं, क्योंकि आजकल का जो खाना पीना है, जो पुराने बच्चे होते थे उस टाइम पर जो काफ़ी टाइम तक, मतलब डेढ़ से एक से डेढ़ साल तक उनको माँ का दूध ही दिया जाता था, ठीक है, जो कि अपने आप में कई तरीके के न्यूट्रिशंस भी रखता है और बच्चों को 12 तरीके की बीमारियों से बचाता है। लेकिन आज की डेट में बहुत ही जल्दी बच्चों को मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट पर डिपेंड कर दिया जाता है। इवन इतना ही नहीं, बच्चों की जो डाइट हुआ करती थी पहले, वो अब से काफ़ी डिफरेंट हुआ करती थी। अभी जो डाइट है वो पूरी पूरी कहीं ना कहीं फ्रोज़न पर बेड्स है और इन सारी चीज़ों को देखते हुए बच्चों में ब्लड कैंसर के भी केसेस देखने को मिल रहे हैं। तो ये है टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई का। टाटा ने अभी हाल ही में अपने डॉक्टर्स के साथ शोध करके बच्चों के लिए ओरल ल्यूकीमिया ड्रग लॉन्च किया है। टाटा ने इस बात को पहले ही अश्योर कर दिया था, क्योंकि बच्चे हैं तो उन्हें इंजेक्शन लगाने की जरूरत ना पड़े, इस वजह से ये जो ड्रग है ये ओरल ही होना चाहिए। और ये जो दवाई है इसका नाम भी कभी आपसे पूछा जा सकता है, तो आप ध्यान रखना इस दवाई का नाम क्या है। इसको बोलते हैं सिक्स मरकैप्टो यूरिन। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सिक्स मरकैप्टो यूरिन, ठीक है। तो ये वो दवाई का नाम है। यह कौन सा राज्य है जिसके द्वारा भारत की पहली सबमरीन टूरिज्म को लॉन्च किया गया है? मतलब कहने का कि आप अब आप पनडुब्बी की भी यात्रा कर सकते हैं। तो यह है गुजरात सरकार। गुजरात में भूपेंद्र पटेल की सरकार है और इन्होंने द्वारका के कोस्टल एरिया से इसको लॉन्च किया है। यह जो सबमरीन है जो आपको दिखाई दे रही है, इसका वजन 35 टन है और इसमें एक बार में 30 लोग बैठ के जा सकते हैं। ये पानी के अंदर 100 मीटर तक डाइव करेगी और आपको मरीन लाइफ दिखाने का काम करेगी। तो अभी तक जो लोग मरीन लाइफ देखने के इच्छुक थे, अब उनका सपना साकार हो पाएगा यहाँ पर। ये जो फैसिलिटी है ये एक्सपेक्टेड है 2024 के आखिर तक चला दी जाएगी। और गुजरात में इस टाइम पे गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। गुजरात के जो गिर फॉरेस्ट है, यहाँ पर भारत के सबसे ज्यादा शेर पाए जाते हैं। पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी में एक्स ऑफिसो चांसलर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो यह अपॉइंट किए गए हैं जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति हैं इस टाइम पे, आपको पता ही है। और पौंडीचेरी विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना 1985 एक्ट के तहत करी गई थी। तो अब से इसके एक्स ऑफिसो चांसलर होंगे जगदीप धनखड़।
अब आज के CURRENT AFFAIRS पर स्विच कर जाते हैं। आज के CURRENT AFFAIRS में पहली न्यूज़ है कि अभी हाल ही में दुनिया भर की स्टील प्रोडक्शन रैंकिंग जारी करी गई है, जिसमें भारत ने कौन सी रैंक सिक्योर करी है। तो भारत ने इस बार इसमें दूसरी रैंक सिक्योर करी है, मतलब बहुत बड़ा जंप मारा है। आप ऐसा समझ लीजिए पूरे दुनिया में नंबर वन पे स्टील का उत्पादन चाइना कर रहा है इस टाइम पे, और चाइना के बाद दूसरे नंबर पे भारत है, जहां पर स्टील का सबसे ज्यादा उत्पादन किया गया है। 2022 में अगर हम बात करें तो भारत में 75.7 मिलियन टन स्टील का उत्पादन किया गया था, लेकिन अगर 2023 में बात करें तो यह जंप मार के पहुंच गया है 89.7 मिलियन टन। और यहां पर सीधे परसेंटेज में अगर कहें तो 14% का, अ, इंक्रीमेंट देखने को मिला है। एच डी एफ सी लाइफ जो है, H D F C bank की जो इंश्योरेंस ब्रांच है, इन्होंने कौन से बैंक के साथ पैक्ट साइन किया है? तो इन्होंने N K G S B cooperative bank के साथ पैक्ट साइन किया है। और ये एक सहकारी बैंक है। सहकारी बैंक वो बैंक होते हैं जो कि छोटे लोन्स देने का काम करते हैं, मतलब कम अमाउंट के जो लोन होते हैं ना, वो देने के लिए सहकारी बैंक बनाए जाते हैं। तो अल्टीमेटली जो ये जो बैंक है N K J S B cooperative bank, इस बैंक के जो कस्टमर्स होंगे उनको एच डी एफ सी लाइफ की पॉलिसी ये बैंक देने का काम करेगा। और आप सभी मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टा की आईडी ऊपर लिखी हुई है Varun Awasthi जीरो सेवन। ये कौन से दो राज्य हैं जो कि भारत सरकार के द्वारा कैपिटल एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट में सबसे ज्यादा धनराशि प्राप्त करने वाले राज्य बन गए हैं? कहने का मतलब यह है कि भारत सरकार ने पूरे भारत के जितने भी राज्य और यूटीज हैं, इनको कुछ टाइम पहले एक धनराशि अमाउंट आवंटित करी है, और यह धनराशि है 1,67,000 करोड़। कितना? 1,67,000 करोड़। यह धनराशि भारत के सभी राज्यों और यूटीज में लोन स्वरूप बांटी गई थी, ताकि हर एक राज्य सरकार, हर एक यूटी अपने राज्य के अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे डेवलप कर सके, जिनको पैसे की जरूरत है। तो ये दो राज्य हैं, उत्तर प्रदेश और बिहार, इनको सबसे ज्यादा पैसा केंद्र सरकार की तरफ से दिया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार को अगर बात करें तो ये अमाउंट है करीब 22,800 करोड़ का अमाउंट है, जो कि सबसे ज्यादा इन्होंने प्राप्त किया है। और इसमें हरियाणा, उत्तराखंड, पंजाब, केरल, ये ऐसे राज्य हैं जिनको टोटल अमाउंट का करीब 1 से 2% अमाउंट प्राप्त हुआ है। फिलहाल अभी राजस्थान और मध्य प्रदेश जो है, यहाँ पर बीजेपी की सरकार आ गई है। मध्य प्रदेश में तो एक बार फिर से आ गई, और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार गिरा के अब बीजेपी की सरकार आ गई। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? नए मुख्यमंत्री हैं बनवारी लाल शर्मा, और मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर मोहन यादव, और उत्तर प्रदेश में गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, और बिहार में जो गवर्नर हैं राजेंद्र अर्लेकर।
भारतीय ओलंपिक्स एसोसिएशन के द्वारा एक एडहॉक पैनल अभी हाल ही में बनाया गया है और ये जो एडहॉक पैनल है ये निगरानी रखेगा रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की। तो इस पैनल में कितने मेंबर्स शामिल किए गए हैं? तो टोटल इसमें तीन मेंबर शामिल किए गए हैं। ये तीन मेंबर कौन कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। दरअसल ये जो तीन मेंबर हैं इनमें से एक हैं M M Somaiya, M M Somaiya, ये पहले हॉकी ओलंपियन है। इसके अलावा इंटरनेशनल शटलर के जो फॉर्मर खिलाड़ी रह चुके हैं, इनका नाम है मंजूषा कंवर, मंजूषा कंवर। तो ये दो अपॉइंट किए गए हैं और तीसरे जो सदस्य होंगे वो इसको लीड करेंगे, ये हैं वुशु एसोसिएशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट भूपिंदर सिंह बाजवा। तो ये तीन लोग हैं जो कि इस एडहॉक पैनल में होंगे। आपको बता दूं, एक होता है कमेटी पैनल जो कि परमानेंट होता है। एडहॉक पैनल का मतलब यह है कि यह टेम्परेरी है, ठीक है, इसे कभी भी निरस्त किया जा सकता है। आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया को स्पोर्ट्स मंत्रालय के द्वारा सस्पेंड कर दिया गया था कुछ टाइम पहले। तभी तो आपने देखा था एक सप्ताह पहले मैंने आपको बताया है कि अभी हाल ही में रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए थे, संजय सिंह। और ऐसा आरोप था कि रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया संविधान के नियमों का पालन नहीं कर रही है, इस वजह से इनको सस्पेंड कर दिया गया है और अब एक नया पैनल बना दिया गया है और वो भी टेम्परेरी है, एडहॉक पैनल, इसमें भी लोग चेंज किए जा सकते हैं। हाल ही में नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसको एनवायरमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब सवाल यह है कि नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम है क्या भाई, ये किस चिड़िया का नाम है, समझिए। अभी तक एक सामान, जैसे मान लीजिए एक ट्रक है, ये नागालैंड से चला, अब ये नागालैंड से चल के एंटर कर रहा है आसाम में, तो आसाम में इसको एंटर करने के लिए परमिट लेना होगा। फिर ये आसाम से मान लीजिए वेस्ट बंगाल आया, अब वेस्ट बंगाल में फिर से इसे परमिट लेना पड़ेगा। वेस्ट बंगाल से आया मान लीजिए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में इसे फिर से परमिट लेना पड़ेगा। तो अब ये सारी चीजें खत्म करके वन नेशन वन पास योजना इसके अंतर्गत लॉन्च करी गई है। मतलब कहने का ये है कि ऐसी चीजें जो कि पर्यावरण से जुड़ी हुई हैं, जैसे कि जंगलों से हमें बम्बू मिलता है, ठीक है, अंग्रेजी में इसे बैम्बो बोलते हैं, टिम्बर लकड़ी हमें मिलती है, ठीक है, इन सारी चीजों को एक से दूसरे राज्य में ट्रांसपोर्ट किया जाता है, ठीक है। तो अब से क्या होगा कि एक ही बार में परमिट दे दिया जाएगा। अब ये जो ट्रक ड्राइवर्स हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन वाले हैं, इन्हें ये सारी मुसीबत देखने को नहीं मिलेगी। एक बार जो ट्रक चलेगा वो फ्रीक्वेंटली पास करता चला जाएगा, जितने भी स्टेट पास करना चाहे वो।
अभी हाल ही में टॉप 25 एआई नेशंस की लिस्ट जारी करी गई है 2023 के। इसमें भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो 25 एआई नेशंस के अंदर भारत की जो रैंक रही है ये 15वीं रैंक रही है इस बार। भारत की रैंक थोड़ी नीचे ही भले है, लेकिन इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है, ये जो रिपोर्ट है इसमें बताया गया है टफ्ट यूनिवर्सिटी बिजनेस स्कूल के द्वारा कि रिसर्च ये कहती है कि भारत आज की डेट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सबसे बड़ा मार्केट है। और इसको टॉप किसने किया है? तो नंबर वन पे अमेरिका रहा है, नंबर दो पे एआई में चाइना रहा है और नंबर तीन पे ब्रिटेन रहा है, यूके। और भारत पंद्रहवें पर है। सोलहवें पर कौन सा रहा है? तो भारत ने पछाड़ा है काफ़ी बड़े बड़े कंट्रीज को, जैसे कि ब्राज़ील हो गया, अर्जेंटीना हो गया, इंडोनेशिया उसके बाद रहा है, मैक्सिको रहा है, टर्की हो गया, इन सभी देशों को। और ध्यान रहे, दुनिया की पहली एआई यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित करी गई थी? ये यूनाइटेड अरब अमीरात में स्थापित करी गई थी। अभी हाल ही में कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसके द्वारा ब्लैक फंगस सर्वाइवर्स जो हैं उनके लिए थ्री डी प्रिंटेड फेसेस बनाए गए हैं? थ्री डी प्रिंटेड फेसेस पर बाद में आते हैं, पहले मैं आपको समझा देता हूं कि भाई ये फेसेस बनाए क्यों गए हैं। देखिए, सबसे पहले कोविड आया, कोविड से लोग ग्रसित हुए। उसके बाद आपने नाम सुना होगा ब्लैक फंगस का, कि लोगों को ब्लैक फंगस नाम का वायरस लग रहा है। ये वायरस उन्हीं लोगों को लग रहा है जिन्हें कोविड हुआ था, जो कि कोविड की चपेट में आए थे, और उस टाइम पर उसके बाद वो एचआईवी से ग्रसित हैं या फिर उस टाइम पर वो ग्रसित थे। इतना ही नहीं, अगर वो डायबिटीज से भी ग्रसित हैं तो इस केस में ब्लैक फंगस के जो केसेस हैं वो काफी सारे उभर कर आए। अब इस कंडीशन में काफी एक भयावह स्थिति आ जाती है। जो चेहरे के ऑर्गन्स हैं वो अपना शेप चेंज करने लगते हैं, मतलब नाक हो गई, आंख हो गई, कान हो गए, इनका शेप बुरी तरीके से चेंज होने लगता है, जिसमें चेहरा बिगड़ जाता है सर्वाइवर का। तो ऐसे में उसके चेहरे को ट्रीट करने के लिए सर्जरी के बेसिस पर आईआईटी मद्रास ने इस तरीके के थ्री डी प्रिंटेड फेसेस बनाने चालू कर दिए हैं। ये जो थ्री डी प्रिंटेड फेसेस हैं ये उनको एक नया कॉन्फिडेंस देने का काम करेंगे। हाल ही में चीन के नए रक्षा मंत्री के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, ये चाइना की नेवी में कमांडर की पोस्ट से रिटायर हो चुके थे और अब ये रक्षा मंत्री की पोस्ट संभाल रहे हैं। इनका नाम है डोंग जून। क्या नाम है? डोंग जून। और इन्होंने जिनकी जगह ली है इनका नाम क्या है? ये हैं ली शांगफू। ली शांगफू इनसे पहले रक्षा मंत्री थे। और ये जो डोंग है इन्होंने पीपल्स लिबरेशन आर्मी नेवी में न, जितने भी नेवल डिवीजन के जो मेजर एरियाज हैं उन सभी में इन्होंने सर्व किया हुआ है। ऑब्वियस है तभी इनको चीफ और उसके बाद डिफेंस मिनिस्टर के रूप में अब अपॉइंट किया गया है। चाइना में शी जिनपिंग की सरकार है।
ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने फैसला लिया है कि इस राज्य के अंदर जितनी भी ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, जितनी भी जनजातियां हैं और दलित हैं, उनके लिए जो पेंशन योजनाएं हैं उसमें क्वालिफाइंग एज को घटाकर 50 साल कर दिया गया है। देखिए, हर एक राज्य के अंदर जो पेंशन योजना का फायदा मिलता है वो 60 वर्ष के बाद मिलता है। जब कोई व्यक्ति 60 साल का हो जाता है उसके बाद जो पेंशन प्लान है वो एक्टिव हो जाते हैं। तो यह है झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार, इन्होंने फैसला लिया राज्य के अंदर जितनी भी ट्राइबल कम्युनिटीज हैं और जितने भी दलित हैं उनके लिए ये एज 60 से घटाकर 50 साल कर दी गई है। मतलब अब इन्हें 50 साल होने पर ही फायदा मिलना शुरू हो जाएगा। और झारखंड जिसकी स्थापना साल 2000 में करी गई थी, उस टाइम पर झारखंड के अंदर 16 लाख लोग थे जिनको पेंशन का फायदा मिल रहा था। आज की डेट में ये जो फिगर है ये 36 लाख हो चुका है। पूरे राज्य में 36 लाख लोगों को इस पेंशन योजना का फायदा मिल रहा है। ये कौन सी भारतीय कंपनी है जिसको केमिकल रिसाइकलिंग करने के लिए, ठीक है, प्लास्टिक की केमिकल रिसाइकलिंग करने के लिए आईएससीसी प्लस सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है? मतलब इनको आईएससीसी सर्टिफिकेट मिल गया है। अब आईएससीसी का मतलब क्या है? International sustainability and carbon certification. तो ये कंपनी है RIL, Reliance Industries Limited. RIL ने अभी तक प्लास्टिक को केमिकल से रिसाइकल करने के लिए जो जिस तरीके से अपने प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं उनको नेचर का सपोर्टिव बताया गया है। मतलब उसमें नेचर का नुकसान बहुत कम है, ना के बराबर है। इस वजह से इनको आईएससीसी प्लस सर्टिफिकेट दिया गया है। अब ये केवल देश में ही नहीं, दुनिया भर के कई सारे प्रोजेक्ट्स भी ले पाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कितनी वंदे भारत ट्रेन्स का उद्घाटन अयोध्या से अभी हाल ही में किया गया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी ने टोटल 6 वंदे भारत ट्रेन्स का उद्घाटन अयोध्या से अभी हाल ही में किया है। ध्यान रहे, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था अभी तक जो अयोध्या जंक्शन कहलाता था रेलवे स्टेशन, अब उसका नाम बदल के अयोध्या धाम कर दिया गया है। ओके, और इतना ही नहीं, अयोध्या के अंदर क्योंकि अब पर्यटन बढ़ेगा, राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, जैसे ही एक बार निर्माण हो जाएगा तो एक्स्ट्रा ट्रेन्स की जरूरत पड़ेगी। उन सारी चीजों को देखते हुए नई 6 वंदे भारत ट्रेन्स लॉन्च करी गई हैं। ये 6 वंदे भारत ट्रेन्स कौन कौन सी हैं समझिएगा। एक तो माता वैष्णो देवी कटरा से लेकर दिल्ली तक लॉन्च करी गई है, ये पहले भी चलती थी लेकिन एक एक्स्ट्रा ट्रेन इसके लिए चला दी गई है, पहली हो गई है। जो दूसरी ट्रेन लॉन्च करी गई है ये जालना से लेकर मुंबई तक लॉन्च करी गई है। जो तीसरी वंदे भारत लॉन्च करी गई है ये अमृतसर से लेकर दिल्ली तक लॉन्च करी गई है। जो चौथी लॉन्च करी गई है ये है अयोध्या से लेकर आनंद विहार तक, मतलब अयोध्या से डायरेक्ट अब दिल्ली की कनेक्टिविटी भी होगी। और पांचवी जो है ये मंगलुरु से लेकर मडगांव गोवा तक लॉन्च करी गई है। और छठवीं जो है इसको कोयम्बटूर से लेकर बैंगलोर तक लॉन्च किया गया है। ये तो हो गई छह वंदे भारत। इसके अलावा अमृत भारत ट्रेन्स भी लॉन्च करी गई हैं। दो दो अमृत भारत लॉन्च करी गई हैं। ये ये कहाँ से कहाँ तक है? तो पहली जो है ये दरभंगा से लेकर आनंद विहार तक लॉन्च करी गई है दिल्ली तक, लेकिन ये वाया अयोध्या आएगी, अयोध्या से होते हुए। और जो दूसरी लॉन्च करी गई है ये मालदा टाउन से बेंगलोर तक कनेक्ट करेगी। और ये जो अमृत भारत ट्रेन है ये पुश एंड पुल टेक्नोलॉजी पर चलेगी। पुश एंड पुल टेक्नोलॉजी पहले भी आपको बता चुका हूँ। ये एक ऐसी ट्रेन होंगी, जैसे मान लीजिए ये ट्रेन है और ये जा रही है इस डायरेक्शन में, इधर की तरफ जा रही है, तो इसमें आगे भी इंजन है और पीछे भी एक इंजन है। आगे वाला जो इंजन है ये तो इस डायरेक्शन में ट्रेन को पुल करेगा, खींचेगा, ठीक है, लेकिन जो पीछे वाला इंजन है ये इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, मतलब ये पुश करेगा, इससे ट्रेन को अतिरिक्त गति मिलेगी। अभी तक क्या होता था, ट्रेन में दो इंजन तो होते थे लेकिन केवल पुल की टेक्नोलॉजी थी। एक इंजन इधर की तरफ जा रहा है तो ट्रेन इधर जा रही है, एक इंजन अगर इधर की तरफ लगा रहा है फोर्स तो इधर जा रही है, पीछे वाला जो इंजन है वो न्यूट्रल हो जाता था। बट अब ऐसा नहीं है, अमृत भारत में दोनों इंजन पुश एंड पुल के आधार पर ट्रेन की गति को तेज करने का काम करेंगे। और आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए क्योंकि साल 2023 या फिर आप 24 की शुरुआत समझ लीजिए, और आज जो है ये ऑफर चल रहा है एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में। ये बहुत बड़ा ऑफर है जिसमें आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में मेरे किसी भी कोर्स में 50% का डायरेक्ट फ्लैट ऑफ ले सकते हैं, चाहे वो मेरा जीएस का फाउंडेशन बैच हो या कोई भी। मेरा जो फाउंडेशन बैच है इसमें history, polity, geography, science, economics, computer और पीवाईक्यूज, ये सब कुछ मैंने कवर किया हुआ है, जो कि 2024 के किसी भी एसएससी एग्जाम या फिर किसी भी राज्य के एग्जाम के लिए परिपक्व हैं। आप इस कोर्स की मदद से बेहतर से बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं किसी भी एग्जाम में, चाहे वो राज्य का हो। इसके अलावा आप मेरे रिकॉर्डेड बैच जैसे कि हिस्ट्री, पॉलिटी, इन सब के अलग-अलग बैचेस भी अवेल कर सकते हैं सिर्फ आधे दामों पर आज के लिए। ये ऑफर आज रात 12 बजे तक ही है, उसके बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगा। अभी हाल ही में ये कौन है जिनके द्वारा कंपोजिट रीजनल सेंटर की स्थापना करी गई है जम्मू के सांबा डिस्ट्रिक्ट में विकलांग जनों के लिए? तो यह है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा के द्वारा एक नया रीजनल सेंटर खोला गया है। इस रीजनल सेंटर के अंदर जो विकलांग जन है उनको स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग दी जाएगी। मतलब उन्हें इस प्रकार ट्रेनिंग दी जाएगी कि वो अपना जीवन यापन कर सकें कमाकर। उनके अंदर कई तरीके की स्किल्स को डेवलप किया जाएगा उनके इंटरेस्ट को देखते हुए। और जम्मू कश्मीर में कई बार आपसे फोक डांस पूछ दिए जाते हैं। यहाँ के फोक डांस काफ़ी फेमस हैं, जैसे कि राउफ हो गया, डंडी नाच हो गया, एक है यहाँ पर कूद नाच जो कि चलता है, एक है मंदजास, ये सब काफ़ी फेमस है, ध्यान रखिएगा।
अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि जब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं ये भारत के राष्ट्रपति बने थे तो उस टाइम पर इनके राइवल कैंडिडेट मतलब मुख्य प्रतिद्वंदी उम्मीदवार कौन थे? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए जिसको पता है, और जो भी बताएगा उसका कल के वीडियो में मैं नाम जरूर लूंगा। और इस ऑफर के लिए आप डिस्काउंट कोड वेलकम फिफ्टी लगाइए, जिससे कि आधे दामों पर आप सारे कोर्सेज को अवेल कर पाएंगे। आप मुझे टेलीग्राम का जो ऑफिशियल लिंक है उसके थ्रू फॉलो कर सकते हैं। और एक और बात, जो भी ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है मंथली मैगजीन का एग्जाम इंजन में, आपकी जो दिसंबर वाली मैगजीन है ये दो तारीख को अपलोड हो जाएगी मंथली मैगजीन। तो आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो और उम्मीद करता हूँ साल 2024 आप सभी के लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए। Thank you everyone.